हे गाइस, अभी सर्दियों का मौसम है, ऐसे में मेहंदी लगाना और घंटों बैठना बहुत ही मुश्किल हो जाता है क्योंकि लग जाती है सर्दी। तो आप अपने सफ़ेद बालों को इस तरह से बिल्कुल ब्लैक कर सकते हैं। बहुत ही आसान तरीका है। बिना मेहंदी के कैसे बालों को काला करें, तो आज के वीडियो में आपके साथ रेमेडी शेयर कर रही हूँ। ये आपके सफ़ेद बालों को जड़ से काला बना देगी। किसी भी उम्र में आप इसे यूज़ कर सकते हैं। वीडियो में लाइव रिजल्ट आपके साथ मैंने शेयर किया है।
अगर आप भी चाहते हैं कि नेचुरल तरीके से आपके बाल काले, घने और लंबे हो मेरे बालों की तरह, तो आज से ही इस रेमेडी को लगाना स्टार्ट कीजिए जो मैंने आपके साथ इस वीडियो में शेयर की है। मैं आप सभी का दिल से welcome करती हूं अपने चैनल jeewan beauty tips में और मैं हूं आपकी दोस्त जीवन। दोस्तों, मोस्टली व्यूवर्स का ये कमेंट होता है कि दी, चाहे बच्चे हो, बड़े हो, लड़के हो या फिर लड़कियां हो, उनका यही कमेंट होता है कि दी हमारे बाल उम्र से पहले ही सफेद होना स्टार्ट हो चुके हैं, तो आपको जो बाल उम्र से पहले सफेद हो रहे हैं उनको कैसे कंट्रोल करना है, उनको कैसे नेचुरल तरीके से ब्लैक करना है, वही मैंने आज इस वीडियो में आपके साथ शेयर किया है। उम्मीद करती हूँ कि आज की वीडियो आपको अच्छी लगी। अगर वीडियो अच्छी लगे तो नीचे लाइक का बटन है, वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। आज की जो रेमेडी मैंने आपके साथ शेयर की है, इसको किस तरीके से आपको प्रिपेयर करना है और कब कैसे अपने बालों पर अप्लाई करना है, वीडियो को डिटेल से देखिएगा, वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा, क्योंकि आप जब भी कोई इंफॉर्मेशन आधी अधूरी लेते हो, उसी तरीके से आधी अधूरी इंफॉर्मेशन के साथ ही इस रेमेडी को प्रिपेयर करते हो तो आपको रिजल्ट भी आधा अधूरा ही देखने को मिलेगा। इसलिए मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा और उसके बाद ही इस रेमेडी को प्रिपेयर करना स्टार्ट कीजिए, आपको इसका हंड्रेड परसेंट रिजल्ट देखने को मिलेगा।
यहाँ पर ली है लोहे की कढ़ाई, मैंने गैस का फ्लेम ऑन कर दिया है। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ एक गिलास पानी। आपको नॉर्मल पीने वाला पानी यूज़ करना है। आप चाहे तो लोहे का पैन ले लीजिए, लोहे की कढ़ाई ले लीजिए, बट आपको लोहे के बर्तन में ही इस रेमेडी को प्रिपेयर करना है, तभी आपको इसका हंड्रेड परसेंट रिजल्ट देखने को मिलेगा। नेक्स्ट आपको इसमें ऐड करना है एक चम्मच कॉफ़ी पाउडर। आप घर पर जो भी कॉफ़ी पाउडर यूज़ करते हैं आप उसे इस्तेमाल कीजिए, एक चम्मच इसमें डाल दीजिए। नेक्स्ट मैं इसमें ऐड करने वाली हूँ एक चम्मच shikakai powder. Shikakai powder का इसमें ऐड कर दिया है। नेक्स्ट हम इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच भरकर रीठा पाउडर। आप किसी भी ब्रांड का कहीं से भी कोई भी रीठा पाउडर यूज़ कर सकते हैं, चाहे तो ऑनलाइन परचेज कर लीजिए। नेक्स्ट मैंने इसमें ऐड किया है दो चम्मच भरकर आंवला पाउडर।
फ्रेंड्स, आंवला पाउडर आप सभी को पता है कि आंवले पाउडर के हमारे बालों के लिए कितने सारे बेनिफिट्स हैं। ये आपके बालों को धीरे-धीरे ब्लैक करना स्टार्ट करता है। अगर आप इसे मेरे बताए हुए तरीके से अपने बालों पर इस्तेमाल करते हो तो आपको इसका बहुत ही अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा। आंवला पाउडर दो चम्मच ऐड कर दिया, एक चम्मच रीठा रीठा पाउडर, एक चम्मच shikakai पाउडर, एक चम्मच कॉफ़ी पाउडर। अब हम इसमें ऐड करेंगे आधा चम्मच हल्दी पाउडर। अब इन सारी चीज़ों को आपने अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। जैसे ही दो से तीन मिनट होएंगे ये उबाल इसमें आना स्टार्ट हो जाएगा। पानी की क्वांटिटी अपने आप ही कम होती जाएगी। आपको बिल्कुल इसका गाढ़ा पेस्ट तैयार करना है। पेस्ट तैयार करने के लिए आपको सिर्फ और सिर्फ तीन से चार मिनट लगेंगे। आप देख सकते हैं कि सारी चीज़ों ने मिलकर कलर छोड़ना स्टार्ट कर दिया है। ये धीरे-धीरे बिल्कुल ब्लैक कलर में कन्वर्ट हो जाएगा। आप देख सकते हैं कि लोहे की कढ़ाई में साइडों में कालापन आना स्टार्ट हो चुका है। ये आंवला पाउडर का असर है। जैसे ही हम रीठा, शिकाकाई और आंवला पाउडर आयरन के टच में आते हैं तो ये बिल्कुल काले कलर में कन्वर्ट हो जाते हैं, जो कि हमारे बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छे होते हैं। आप देख सकते हैं कि मुझे तीन से चार मिनट लगे हैं। हमारा पेस्ट बिल्कुल गाढ़ा बनकर तैयार हो चुका है। फ्रेंड्स, इस सर्दियों के मौसम में आप इसे यूज़ कीजिए। आपको ना ही मेहंदी लगाने की ज़रूरत है, ना ही इंडिगो पाउडर लगाकर घंटों बैठने की ज़रूरत पड़ने वाली है। इसी से आप अपने बालों को काला कर सकते हैं। आप देख सकते हैं कि हमारा पेस्ट बिल्कुल बनकर रेडी हो चुका है। आपको इसी तरह का पेस्ट बनाना है और अब आपको इसे कैसे अपने बालों पर अप्लाई करना है, मैं आपको लाइव रिजल्ट दिखा रही हूँ वीडियो में। मोस्टली कुछ रेमेडीज़ मैं अपने बालों पर अप्लाई करके दिखाती हूँ तो व्यूवर्स बोलते हैं कि दी आपके बाल तो पहले से ही काले हैं। तो आज मैं अपने हस्बैंड के बालों पर इसे अप्लाई करके दिखा रही हूँ। आप वीडियो में देख सकते हैं कि इनके हेयर्स कुछ कुछ ग्रे होना स्टार्ट हो चुके हैं, बट हमने कभी भी इनके बालों पर कोई भी केमिकल वाली डाई यूज़ नहीं की है। मैं हमेशा घर पर बनी डाई ही इनके बालों पर यूज़ करती हूँ। इस hair pack को लगाने से पहले आपको अपने बालों को शैम्पू की हेल्प से अच्छी तरह से वॉश कर लेना है। आपके बालों पर बिल्कुल भी ऑयल, पॉल्यूशन, धूल मिट्टी या फिर कोई क्रीम जेल नहीं होनी चाहिए। उसके बाद इस पैक को अपने बालों पर अप्लाई कर लीजिए और आपको 20 से 25 मिनट इसको ऐसे ही रहने देना है और इसके बाद आपको नॉर्मल पानी से अपने बालों को वॉश कर लेना है। आपको शैम्पू यूज़ नहीं करना है। नॉर्मल पानी से ही बालों को क्लीन कीजिए और उसके बाद आपको हल्के हाथों से अपने बालों की अच्छी तरह से चंपी करनी है ताकि हमने जो Hair Dye ये अप्लाई की थी अपने बालों पर, इसका बहुत ही अच्छा कलर आपके बालों पर आए। तो आप देख सकते हैं कि मैंने अपने हस्बैंड के बालों पर इसे अच्छी तरह से अप्लाई कर दिया है।
इसको मैं ऐसे ही 25 मिनट के लिए छोड़ दूंगी और 25 मिनट के बाद आपके साथ लाइव रिजल्ट शेयर करने वाली हूँ। हेयर वॉश करने के बाद आप खुद देखिएगा कि इनके बालों पर कितना अच्छा कलर आया है। आज के बाद आप यही डाई लगाना पसंद करेंगे।
आज की वीडियो में मैंने आपको बताया कि आपको नेचुरल तरीके से अपने बालों को डाई कैसे करनी है, नेचुरल तरीके से आप बिना पार्लर जाए ही घर पर कैसे अपने बालों को अच्छा कलर दे सकते हैं बिना केमिकल के। तो आप इस रेमेडी को जरूर ट्राई कीजिएगा, आपको इसका हंड्रेड परसेंट रिजल्ट देखने को मिलेगा। आपको दो से तीन बार में ही इसका बेस्ट रिजल्ट देखने को मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर कीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो मेरे चैनल jeewan beauty tips को सब्सक्राइब कीजिए। पास में छोटा सा बेल बटन होगा उसे जरूर क्लिक कर लेना ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक जरूर पहुंचे और आप मेरी हर आने वाली वीडियो वॉच कर पाए।
हेयर वॉश करने के बाद आप रिजल्ट देख सकते हैं कि इनके सारे बाल बिल्कुल काले हो चुके हैं। आपको एक से दो बार में ही ऐसा रिजल्ट देखने को मिल जाएगा, बट आपको मेरे बताए हुए तरीके से ही इस रेमेडी को प्रिपेयर करना है और अपने बालों पर अप्लाई करना है। फ्रेंड्स, आप जहां भी सोशल मीडिया पर एक्टिव रहते हैं, फेसबुक, व्हाट्सएप, ट्विटर, इंस्टाग्राम, वहां पर इस वीडियो को ज़रूर शेयर करिएगा ताकि आपके जितने भी फ्रेंड्स रिलेटिव्स के ग्रे हेयर्स हो रहे हैं वो इस डीआईवाई को ज़रूर ट्राई करें और उनके बाल नेचुरल तरीके से ब्लैक होना स्टार्ट हो जाए। आप कभी भी मार्केट वाली केमिकल वाली डाई मत यूज़ किया करें, आप होम रेमेडीज़ ही यूज़ करें। मैंने काफ़ी सारी वीडियोस अपलोड की हैं कि आपको नेचुरल तरीके से अपने बालों को कैसे काला करना है। आप उन वीडियो को मेरे चैनल पर जाकर वॉच कर सकते हैं, आपको उनका हंड्रेड परसेंट रिजल्ट मिलेगा। आपको इस रेमेडी को पंद्रह से बीस दिन के बाद दोबारा अपने बालों पर यूज़ करना है अच्छे रिजल्ट के लिए।
तो मिलती है मेरी नेक्स्ट और यूजफुल वीडियो के साथ, तब तक आप अपना ख्याल रखिएगा। Thanks for watching, take care, bye bye.